नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel HVS Studies पे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे कंट्रीज़। जो कंट्रीज़ होती हैं उनके जो Capital या फिर करेंसी होती है उनके ऊपर जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, आज हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। कंट्री और CAPITALS के ऊपर काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो इस वीडियो में हम टोटल 40 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि रिपीटेड क्वेश्चंस हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम अपनी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है अफगानिस्तान। तो अफगानिस्तान कंट्री जो है उसकी क्या Capital है और उसकी कौन सी करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा काबुल। तो अफगानिस्तान की जो Capital है वो है काबुल और अफगानिस्तान की जो करेंसी है वो है अफगानी। ऑस्ट्रेलिया Capital currency, तो ऑस्ट्रेलिया कंट्री जो है उसकी क्या Capital है और करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया की जो Capital है वो है कैनबरा और ऑस्ट्रेलिया की जो करेंसी है वो है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। तो ये आपको याद रखना है, ऑस्ट्रेलिया की Capital हो गई कैनबरा, ऑस्ट्रेलिया की करेंसी होगी ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ऑस्ट्रिया, तो ऑस्ट्रिया कंट्री जो है उसकी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वियना। ऑस्ट्रिया जो है उसकी Capital है वियना और ऑस्ट्रिया की जो करेंसी है वो है यूरो। वियना जो है इसमें काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके की हेडक्वार्टर पाए जाते हैं। तो वियना जो है ये एक इंपॉर्टेंट सिटी रहती है ऑस्ट्रिया की, तो ये आपको याद रखना है। बांग्लादेश Capital currency, तो बांग्लादेश कंट्री जो है जो कि हमारी नेबरिंग कंट्री है उसकी Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ढाका। बांग्लादेश की Capital है ढाका और बांग्लादेश की करेंसी है टाका, तो ये भी आपको याद रखना है। बेल्जियम, जो बेल्जियम कंट्री है उसकी Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर होगा ब्रुसेल। बेल्जियम की Capital है ब्रुसेल और बेल्जियम की करेंसी है यूरो। तो ब्रुसेल जो है इसमें भी काफ़ी सारे टूर्नामेंट्स जो है वो ऑर्गेनाइज करे जाते हैं, इसलिए ब्रुसेल जो है ये भी काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भूटान, भूटान जो है जो कि हमारी नेबरिंग कंट्री है उसकी Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा थिम्फू। थिम्फू जो है ये Capital है भूटान की और अगर करेंसी की बात करी जाए भूटान की तो निगल्ट्रम जो है ये करेंसी है भूटान की और भूटान की करेंसी जो है इंडियन रूपी भी बताई जाती है, तो इंडियन रूपी भी जो है वो भी चलता है भूटान में, तो ये आपको याद रखना है। ब्राज़ील, तो ब्राज़ील कंट्री जो है उसकी क्या Capital है और करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ब्रासीलिया। ब्रासीलिया जो है ये Capital है ब्राज़ील की और रियाल जो है ये करेंसी है ब्राज़ील की। कनाडा, तो कनाडा कंट्री जो है जो कि नेबरिंग कंट्री है अमेरिका की, तो उसकी क्या Capital करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ओटावा। कनाडा की जो Capital है वो है ओटावा और कनाडा की करेंसी है कैनेडियन डॉलर। चाइना जो है जो कि हमारी नेबरिंग कंट्री है उसकी Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बीजिंग। बीजिंग जो है ये Capital है चाइना की और चाइना की करेंसी जो है वो है रिनमिनबी और युआन। युआन और रिनमिनबी ये दोनों ही करेंसी हैं चाइना की।
क्यूबा, तो क्यूबा कंट्री जो है उसकी क्या Capital करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हवाना जो है वो Capital है क्यूबा की और क्यूबा की जो करेंसी है वो है क्यूबन पैसो। डेनमार्क कंट्री जो है उसकी क्या Capital करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कोपेनहेगन। कोपेनहेगन जो है ये Capital है डेनमार्क की और अगर करेंसी की बात करी जाए तो डेनमार्क की करेंसी है डेनिश क्रोन। इजिप्ट, तो इजिप्ट कंट्री जो है उसकी क्या Capital करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कायरो। कायरो जो है ये Capital है इजिप्ट की और अगर करेंसी की बात करी जाए तो इजिप्ट की करेंसी है इजिप्टियन पाउंड। फ्रांस, तो फ्रांस कंट्री जो है उसकी कौन सी Capital है और करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पेरिस। पेरिस जो है ये Capital है फ्रांस की और फ्रांस की जो करेंसी है वो है यूरो। जर्मनी, जर्मनी की क्या Capital करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बर्लिन। बर्लिन जो है ये Capital है जर्मनी की और जर्मनी की करेंसी है यूरो। ये सब जो है यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है, इसलिए इनकी जो करेंसी है वो सब है euro. Indonesia capital currency, Indonesia की कौन सी Capital और करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जकार्ता। जकार्ता जो है ये पुरानी Capital है इंडोनेशिया की। अब जो है नई Capital चुनी गई है इंडोनेशिया की जो कि है बोर्नियो आइलैंड पे। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, ये जो नई Capital है इंडोनेशिया की ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी। और अगर करेंसी की बात करी जाए इंडोनेशिया की तो वो है रुपया। रुपया जो है ये करेंसी है इंडोनेशिया की। Iran capital currency, Iran country की Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तेहरान। तो तेहरान जो है ये Capital है ईरान की और करेंसी हो गई riyal. Iraq capital currency, Iraq country की Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर होगा बगदाद। बगदाद जो है ये Capital है ईरान की और ईरान की करेंसी है इराकी दिनार। Israel capital currency, Israel country की Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जेरूसलेम। जेरूसलेम जो है ये Capital है इसराइल की और न्यू शकेल जो है ये करेंसी है इसराइल की। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। Italy capital currency, Italy country जो है उसकी कौन सी Capital करेंसी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रोम। रोम जो है ये Capital है इटली की और अगर करेंसी की बात करी जाए तो यूरो भी करेंसी है इटली की और साथ ही साथ इटालियन लीरा जो है ये भी करेंसी है इटली की। Japan capital currency, Japan country की Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा टोक्यो। टोक्यो जो है वो Capital है जापान की और अगर करेंसी की बात करी जाए तो येन जो है ये करेंसी है जापान की। South Korea capital currency, South Korea country जो है उसकी Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सियोल। सियोल जो है ये Capital है साउथ कोरिया की और साउथ कोरियन वन जो है ये करेंसी है साउथ कोरिया की।
Malaysia capital currency, Malaysia country की Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर होगा कुआलालंपुर। कुआलालंपुर जो है ये Capital है मलेशिया की और रिंगिट जो है ये करेंसी है मलेशिया की। मालदीव की Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर होगा मले जो है ये Capital है मालदीव्स की और रुफिया जो है ये करेंसी है मालदीव्स की। मैक्सिको Capital currency, मैक्सिको की Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मैक्सिको सिटी और मैक्सिकन पेसो। तो मैक्सिकन सिटी जो है ये Capital है मैक्सिको की और मैक्सिकन पेसो जो है ये करेंसी है मैक्सिको की। नेपाल Capital currency, नेपाल जो कि नेबरिंग कंट्री है इंडिया की, उसकी Capital करेंसी क्या रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा काठमांडू। काठमांडू जो है ये Capital है नेपाल की और नेपाल की करेंसी है नेपालीज रुपी। नेपालीज रुपी जो होगी वो करेंसी है नेपाल की। नीदरलैंड Capital currency, नीदरलैंड जो है उसकी Capital करेंसी क्या है? तो ये भी एक यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है, तो हमारा आंसर हो जाएगा एम्स्टरडेम। एम्स्टरडेम जो है ये Capital है नीदरलैंड की और यूरो जो है ये करेंसी रहेगी नीदरलैंड की। New Zealand capital currency, New Zealand country की Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वेलिंगटन। वेलिंगटन जो है ये Capital है न्यूजीलैंड की और न्यूजीलैंड की करेंसी है New Zealand dollar. New Zealand dollar जो है ये करेंसी और capital Wellington. Norway capital currency, तो नॉर्वे कंट्री की Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ओस्लो। ओस्लो जो है ये Capital है नॉर्वे की और क्रोनर या फिर क्रोन जो है ये करेंसी है नॉर्वे की। पाकिस्तान Capital currency, पाकिस्तान भी जो है हमारी नेबरिंग कंट्री है तो उसकी Capital करेंसी क्या रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा इस्लामाबाद जो है वो Capital है पाकिस्तान की और पाकिस्तानी रुपी जो है ये करेंसी है पाकिस्तान की। Philippines capital currency, Philippines country की Capital करेंसी क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनीला। मनीला जो है ये Capital है फिलीपींस की और फिलीपीन पैसो जो है ये करेंसी है फिलीपींस की। Qatar capital currency, Qatar country की Capital और करेंसी क्या क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा दोहा जो है ये Capital है कतर की और, और कतरी रियाल जो है ये करेंसी है कतर की। रशिया की Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर होगा मॉस्को। मॉस्को जो है ये Capital है रशिया की और रूबेल जो है ये करेंसी है रशिया की। सऊदी अरेबिया की Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रियाद। रियाद जो है ये Capital है सऊदी अरेबिया की और करेंसी की बात करी जाए तो सऊदी रियाल जो है ये करेंसी है सऊदी अरेबिया की। स्पेन की Capital करेंसी क्या है? तो स्पेन जो है उसकी Capital और करेंसी क्या रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा मैड्रिड। मैड्रिड जो है ये Capital है स्पेन की और यूरो जो है ये करेंसी है स्पेन की। Singapore capital currency, Singapore country की Capital और करेंसी क्या क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिंगापुर जो है उसकी Capital का इनाम सिंगापुर है और जो करेंसी है वो है डॉलर।
श्रीलंका जो कि हमारी नेबरिंग कंट्री है उसकी Capital करेंसी क्या रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा कोलंबो। कोलंबो जो है ये Capital है श्रीलंका की और श्रीलंका की जो करेंसी है वो है Sri Lankan rupee. Thailand capital currency, तो थाईलैंड कंट्री जो है उसकी Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बैंकॉक। बैंकॉक जो है ये Capital है थाईलैंड की और बहट जो है ये करेंसी है थाईलैंड कंट्री की। टर्की कंट्री जो है उसकी Capital करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अंकारा। अंकारा जो है ये Capital है टर्की कंट्री की और लीरा जो है ये करेंसी है टर्की कंट्री की। यूएई जिसकी फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, इसकी Capital और करेंसी क्या क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अबू धाबी। अबू धाबी जो है ये Capital है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की और दिरहम जो है ये करेंसी है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की। UK United Kingdom capital currency, तो यूनाइटेड किंगडम जो है उसकी Capital और करेंसी क्या क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लंदन। लंदन जो है ये Capital है यूनाइटेड किंगडम की और पाउंड स्टर्लिंग जो है ये करेंसी है यूनाइटेड किंगडम की। ये जो इस ये जो करेंसी है यूनाइटेड किंगडम की ये काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछी गई है तो इंपॉर्टेंट रहेगी। USA United States of America capital currency, तो हमारा आंसर हो जाएगा वॉशिंगटन डीसी। वॉशिंगटन डीसी जो है ये Capital है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की अगर हम करेंसी की बात करें तो इनकी करेंसी है यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर। वियतनाम की Capital और करेंसी क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हनोई। हनोई जो है ये Capital है वियतनाम की और अगर करेंसी की बात करी जाए तो डोंग जो है ये करेंसी है वियतनाम कंट्री की। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।